इंडोनेशिया की राजधानी जकार्ता से शनिवार यानी 9 जनवरी को उड़ान भरने के बाद एक फ्लाइट लापता बताई जा रही है। श्रीविजय एयर की ये फ्लाइट संख्या SJ182 में 62 लोग सवार थे। बताया जा रहा है कि विमान के टेक ऑफ के कुछ देर बाद ही जेट का संपर्क हवाई यातायात नियंत्रक से टूट गया। इंडोनेशिया के परिवहन मंत्रालय के प्रवक्ता अदिता इरावती ने बताया कि बोइंग 737-500 विमान ने दोपहर करीब 1:56 पर जकार्ता से उड़ान भरी और दोपहर करीब 2:40 पर इसका संपर्क नियंत्रण टावर से टूट गया। एयरलाइन की ओर से जारी बयान के मुताबिक विमान ने जकार्ता से पोंटियानाक के लिए उड़ान भरी थी, जो इंडोनेशिया के बोर्नियो द्वीप स्थित पश्चिम कालीमंतन प्रांत की राजधानी है। इस उड़ान की अवधि करीब 90 मिनट थी। इस विमान पर 56 यात्रियों के अलावा चालक दल के 6 सदस्य भी सवार थे। इरावती ने अपने बयान में कहा कि राष्ट्रीय खोज एवं बचाव एजेंसी और राष्ट्रीय परिवहन सुरक्षा समिति के साथ समन्वय स्थापित कर लापता विमान की तलाश की जा रही है। जकार्ता से पोंटियानाक जाने वाले विमान की अधिकतर यात्रा जावा समुद्र के ऊपर से गुजरती है। अब तक लापता विमान के बारे में कोई सुराग नहीं मिला है। आपको बता दें कि इससे पहले अक्टूबर 2018 में इंडोनेशिया का एक विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, जब लॉयन एयर बोइंग 737 मैक्स का विमान उड़ान भरने के 12 मिनट बाद ही जावा के सागर में जा गिरा। इस हादसे में 189 यात्री मारे गए थे। उसके थोड़े दिनों बाद ही बोइंग के 737 मैक्स मॉडल का एक और विमान इथियोपिया में दुर्घटना का शिकार हो गया था। बोइंग को उसके मॉडल में खामियों के आरोपों में 2.5 अरब डॉलर का मुआवजा देना पड़ा था। इसके बाद दुनिया भर में इस मॉडल के विमानों की सेवाएं रोक दी गई थी। आपको बता दें कि जकार्ता से जो विमान गायब हुआ है वो भी बोइंग का 737 मैक्स सीरीज का बताया जा रहा है। इस विमान की सुरक्षा को लेकर पहले भी सवाल उठते रहे हैं। सबसे बड़ी समस्या है इसके इंजन में। भले ही ईंधन की बचत होती है, लेकिन इंजन में समस्या के कारण खुद ही इसकी रफ्तार कम हो सकती है और जहाज बंद हो सकता है। इस समस्या से निपटने के लिए कंपनी ने एक MCAS नाम के सॉफ्टवेयर को जहाज में लगाया है, लेकिन कई बार ये सॉफ्टवेयर भी गलत निर्देश देता है, जिस वजह से जहाज के दुर्घटनाग्रस्त होने की संभावना बढ़ जाती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप अपने सवाल और सुझाव हमें कमेंट्स करके बताइए। बाकी देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों की अपडेट्स के लिए हमारे चैनल LokmatHindi को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।